हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के ऑनलाइन टेस्ट में हम देखने वाले हैं वैज्ञानिक यंत्र और उनके उपयोग, यानी कि साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, हर एक एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप इस टेस्ट को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और इन 30 प्रश्नों में से आप कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये प्रश्न एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप सभी वीडियोस के टाइमिंग नोट कर लीजिए और चैनल को Subscribe करके घंटी का आइकन को ऑन रखें ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों आज के टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कल के टेस्ट के क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है, लोकसभा का नया स्पीकर कौन बना है, तो ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, वायुमंडलीय दाब को मापने में कौन सा यंत्र उपयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर आपको आंसर पता होगा किसी भी क्वेश्चन का तो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिएगा। बिल्कुल सही, पहले का आंसर हो जाएगा बैरोमीटर, यानी कि option B is the right answer. Question number two है, हवा में आर्द्रता को मापने के लिए कौन सा यंत्र उपयोग किया जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा हाइग्रोमीटर, यानी कि option C is the right answer. Hygrometer is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, प्रकाश की तीव्रता नापने के लिए कौन सा यंत्र उपयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका सही आंसर रहेगा लक्स मीटर, यानी कि option C is the right answer. Question number four है, एनीमोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों हवा की शक्ति तथा गति मापने के लिए, यानी कि option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव है, फैदोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और पहले भी मैं इस क्वेश्चन को करा चुका हूं। इसका सही आंसर रहेगा समुद्र की गहराई मापने के लिए, option B is the right answer. Question number six है, आमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए ना तो प्लीज लाइक करिएगा और अपने सभी ग्रुप, अपने सभी दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। इसका सही आंसर है दोस्तों विद्युत धारा का मापने के लिए, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन है, रेन गेज का प्रयोग कहाँ किया जाता है? देखिए रेन गेज में रेन आपका आ गया है, ठीक है, तो ये दोस्तों वर्षा के मापने में किया जाता है, इसका ऑप्शन, अ, सही हो जाएगा डी आंसर। दोस्तों एक बात और आपसे बोलनी थी, अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट फ्री में ऑनलाइन टेस्ट लगाना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक दूसरे चैनल का लिंक दिया है, वहां पे मैं आपको लाइव टेस्ट कराना स्टार्ट कर रहा हूं। तो आज जितना भी हो सके मैक्सिमम स्टूडेंट जाके उस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। अब वहां पे क्या होगा कि मैं डेली आपके लिए Online Test quiz लेके आऊंगा जिसमें आप लाइव आंसर कर पाएंगे और लाइव हम बातचीत भी कर पाएंगे, ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला ही लिंक होगा, सभी स्टूडेंट जाके एक बार उसको Subscribe कर लीजिएगा। अभी वहां पे वीडियो नहीं है, जल्दी वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर एट है, स्टेथोस्कोप का आ, का उपयोग कहाँ किया जाता है? स्टेथोस्कोप का उपयोग कहाँ किया जाता है दोस्तों? इसका सही आंसर है हृदय और फेफड़ों की गति सुनने में। Option B is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, question number nine very very important question, बहुत बार रिपीट होता है। पायरोमीटर द्वारा क्या मापा जाता है? और रेलवे का तो ये फेवरेट टॉपिक है, यहां से क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे और इन तीस जितने भी प्रश्न मैं आपको कराने वाला हूं इनसे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। इसका सही आंसर दोस्तों उच्च तापमान मापने के लिए किया जाता है पायरोमीटर का उपयोग। क्वेश्चन नंबर टेन, ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र है। तो इसका सही आंसर है ऑडियोमीटर, यानी कि option D is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, रक्तचाप मापा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका सही आंसर है स्फिग्मोमैनोमीटर, यानी कि option A is the right answer, sphygmomanometer, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सेक्सेंट का उपयोग कहाँ किया जाता है? दोस्तों ये भी कई बार पूछ लिया जाता है, वैसे इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसका सही आंसर है दो वस्तुओं के कोणीय दूरी की माप में, यानी कि option A is the right answer, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, टेकोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है वायुयान की गति मापने में, option A is the right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ओडोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? ओडोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है दोस्तों? इसका सही आंसर है पहियों द्वारा तय की गई दूरी, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, question number thirty sorry fifteen जो है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अभी तक रेलवे एग्जाम में तीन बार तीन चार बार आ चुका है। यहाँ पे पूछा जा रहा है रिएक्टर स्केल का उपयोग किस में किया जाता है? देखिए रिएक्टर स्केल का उपयोग किया जाता है भूकंप की तीव्रता को मापने में, यानी कि option A is the right answer, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होता है नीचे कमेंट बॉक्स में बता दिया करें। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, गैस का दाब ज्ञात करने में किसकी मदद ली जाती है? इसका सही आंसर है मैनोमीटर, यानी कि option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, <clears throat> सॉरी, निम्न में से किसका उपयोग ऊंचाई नापने के लिए किया जाता है?
इसका सही आंसर है अल्टीमीटर, यानी कि option C is the right answer. Question number 18 है, दिल की धड़कन किससे मापी जाती है? इसका सही आंसर है स्टेथोस्कोप। अभी भी शायद मैंने बताया था आपको, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सही आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों question number 19, very very important question, झूठ पता करने वाला यंत्र है। देखिए झूठ पता करने वाला यंत्र कौन सा है? पॉलीग्राफ, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 20, हाइड्रोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? हाइड्रोमीटर का उपयोग किया जाता है द्रव का अपेक्षित घनत्व मापने के लिए, यानी कि option D is the right answer. द्रव का अपेक्षित घनत्व मापने के लिए हाई, हाइड्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए next question, question number 21, lactometer का उपयोग कहाँ किया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आता है। इसका सही आंसर है दूध की शुद्धता मापने में, यानी कि option A is the right answer. Question number 22 है, कार्डियोग्राफ का उपयोग कहाँ किया जाता है? कार्डियोग्राफ, तो इसका सही आंसर है हृदय गति की जांच करने में, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, वर्षा की अम्लता किससे के द्वारा मापी जाती है? तो यहाँ पे वर्षा की जो अम्लता है वो किसके द्वारा मापी जाती है दोस्तों? पीएच मीटर के द्वारा, यानी कि ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24, महासागरों में डूबी हुई वस्तुओं का पता लगाने में किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? Very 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 important question, अभी RRB JE में भी आया था, ग्रुप डी, एएलपी सब एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन। इसका सही आंसर हो जाएगा सोनार। कम से कम भी 10-20 बार आ चुका है ये, sonar is the right answer. याद रखिएगा दोस्तों, रट लीजिए इस क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, वायु की गति निम्न में से किसके द्वारा नापी जाती है? इसका सही आंसर रहेगा, शायद ये रिपीट हो गया क्वेश्चन, इसका सही आंसर है दोस्तों एनीमोमीटर, यानी कि option B is the right answer. Question number 26 है, मैनोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? मैनोमीटर का उपयोग कहाँ किया जाता है? इसका सही आंसर है पौधों की जड़ों के दाब का मापन करने के लिए, यानी कि option B is the right answer. याद रखिएगा, ये भी कई बार आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, रडार उपयोग में आता है।
रडार उपयोग में आता है दोस्तों रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में, यानी कि option C is the right answer. Question number 28 है, भूकंप मापी यंत्र कौन सा है? ये तो सभी को पता होगा मेरे हिसाब से। इसका सही आंसर है सिस्मोग्राफ, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है। दोस्तों ये भी रिपीट हो गया है तो सभी को पता है ये भी रिएक्टर पैमाने पे, यानी कि option B is the right answer. Question number 30 है, सापेक्ष आर्द्रता नापी जाती है, यानी कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी किससे मापी जाती है? तो इसका सही आंसर है हाइग्रोमीटर, यानी कि option B is the right answer. दोस्तों आज के टेस्ट में तीन।